नमस्कार and good evening. Jus Hindi के इस बेहद खास कार्यक्रम STRAIGHT TALK में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैं आपके साथ गीत उदय सैनी। मोदी सरकार ने 8 सितंबर को अपने दूसरे कार्यकाल के 100 दिन सफलतापूर्वक पूरे कर लिए। 8 सितंबर यानी शनिवार का दिन। पहले कार्यकाल की सफलता के बाद मोदी सरकार दो ने यानी कि 2.0 ने दूसरी पारी में फ्रंट फुट पर खेलते हुए कई नए रिकॉर्ड्स बनाए और वर्षों पुराने तमाम इतिहास को बदल कर रख दिया। पहले कार्यकाल से ही मोदी सरकार ने देश के अंदर और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर सिचुएशन को स्ट्रांग करने की जो कोशिश शुरू की, उसने पूरी दुनिया में देश का परचम बुलंद किया है। हालाँकि सरकार के सामने आज भी बहुत सी चुनौतियाँ हैं, जिनसे निपटने के लिए सरकार ने अगले 100 के एजेंडे पर काम करना शुरू कर दिया है। पर इस षतकीय पारी में उन्होंने क्या खोया और क्या पाया? क्या खोने से मतलब है हमारा अर्थव्यवस्था की जो मंदी हालत चल रही है, क्योंकि इस पर आज सवाल उठ रहे हैं मोदी सरकार पर। तो ऐसे में 100 दिन तो पूरे हुए 2.0 के, मोदी सरकार 2.0 के, और इस षतकीय पारी में उन्होंने क्या खोया है, क्या पाया है, कितनी सफल हुई है ओवरऑल मोदी सरकार 2.0, और आज उसका रिपोर्ट कार्ड जो है आप तय करेंगे। जी हाँ, अपनी भागीदारी इस प्रोग्राम के तहत आप हमें कॉल कर कर अपने व्यूज जरूर रखेंगे, ऐसे हम उम्मीद करते हैं। चलिए आज के STRAIGHT TALK के जो विषय जो तो हमने बता ही दिया, और इस विषय के साथ करते हैं शुरुआत आज के STRAIGHT TALK की। चलिए मेरे साथ। जी हाँ, मोदी सरकार 2.0 की षतकीय पारी, और षतकीय पारी इसीलिए क्योंकि 8 सितंबर यानी शनिवार, बीते शनिवार के दिन उन्होंने अपने 100 दिन पूरे कर लिए। हालाँकि इस पर हम ज्यादा बात तो नहीं कर पाए अपने विशेष प्रोग्राम्स के तहत, लेकिन STRAIGHT TALK में आज इस विषय को लेकर लाने के पीछे हमारा मकसद यही था कि बेहद इंपॉर्टेंट दिन मोदी सरकार, क्योंकि इनसे जुड़े तमाम विषयों पर हम बातचीत करते ही रहते हैं और ऐसे में आप भी हमेशा अपनी भागीदारी यानी आप हमें कॉल कर कर अपने जो व्यूज हैं हमेशा हमारे साथ साझा करते हैं। तो ऐसे में आज हम चाहते हैं कि आज फिर से इस विषय पर, जी हाँ, मोदी सरकार 2.0 के विषय पर उनकी इस षतकीय पारी पर अपना व्यू रखें, अपना जो नजरिया है इस चीज पर रखें कि आपको क्या लगता है कि इन 100 दिनों के भीतर भीतर कितनी सफल हुई है मोदी सरकार, उन्होंने क्या को खोया है, क्या कुछ पाया है, उसका रिपोर्ट कार्ड आज आप खुद तय करेंगे। जी हाँ, नरेंद्र मोदी सरकार 2 के 100 दिनों का कार्यकाल शनिवार यानी कि 8 सितंबर को पूरा हुआ और इन 100 दिनों के भीतर भीतर सरकार ने कई कड़े कदम, बड़े कदम उठाए, जिनमें से उसे कुछ में सफलता भी हाथ लगी है तो कुछ का रिपोर्ट कार्ड शायद उतना बेहतर नहीं था जितना उसे होना चाहिए था। लेकिन आज विपक्ष जो है उस पर सवाल खड़े कर रही है। विपक्ष हर बार सवाल तो खड़े करती ही है, चाहे सरकार जो अभी चल रही है वो अच्छा करे या ना अच्छा करे, लेकिन आज अर्थव्यवस्था की जो हालत मंदी हो चली है तो ऐसे में आज पूरे देश में ये चर्चाओं का विषय बना हुआ है और सवाल उठ रहे हैं कि अर्थव्यवस्था की इतनी मंदी हालत आज से दस साल पहले नहीं थी जितनी आज हो चुकी है। तो ऐसे में आपको क्या लगता है कि मोदी सरकार 2.0 की जो शतकीय पारी हो चुकी है उसमें उन्हें सफलता कितनी हाथ लगी है और उन्हें क्या कुछ अभी करना बाकी है, जिसके आने ये जो पाँच साल हैं उसमें उन, उनके सामने क्या कुछ ऐसे चैलेंजेस हैं जिनको उन्हें फेस ऑफ फेस ऑफ करना पड़ेगा और फेस ऑफ ना करना पड़े तो ऐसे में अब उन्हें क्या कुछ करना चाहिए। तो ऐसे में कुछ सवाल जो हैं हम आज इस विषय को लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं। हम चाहते हैं कि उन सवालों पर आप भी एक नजर डालिएगा, उन सवालों को समझने की कोशिश करिएगा और अपना जो नजरिया है उन सवालों पर हमारे साथ कॉल कर कर साझा जरूर करेगा। तो टीवी स्क्रीन पर इस वक्त आपके सामने है कुछ सवाल आज के विषय को लेकर। सवाल नंबर पहला, मोदी सरकार 2.0 की शतकीय पारी आखिर कितनी सफल हुई है, क्या लगता है आपको? आप हमें कॉल करें और अपनी राय दें। सवाल नंबर दूसरा, आर्थिक मोर्चा जिसकी मैंने अभी बात की है, आर्थिक मोर्चे पर क्या लगता है आपको, मोदी सरकार ने क्या खोया है, क्या पाया है? सवाल नंबर तीसरा, सौ दिन सरकार के आखिर कैसे लाएगी रोजगार और निवेश, वो भी तब जब अर्थव्यवस्था की हालत मंदी चल रही है। सवाल नंबर चौथा, मोदी सरकार पार्ट टू यानी कि 2.0 के सामने आज कौन सी मुख्य चुनौतियाँ हैं? सवाल ये भी है कि सौ दिन के फैसलों ने दुनिया में ऊँचा किया है क्या भारतीय परचम? क्या लगता है आपको कितनी सफल हुई है इसमें मोदी सरकार 2.0? मोदी सरकार 2.0 की शतकीय पारी जिस विषय पर आज हम आपके साथ STRAIGHT TALK कर रहे हैं इस मंच पर, उस पर क्या है आपका नजरिया? आप हमें कॉल करें, अपनी राय जरूर दें। तो it's just an appeal कि आप इन सवालों पर हमें कॉल कर कर अपनी जो राय है हमारे साथ जरूर साझा करें, ऐसी मैं उम्मीद कर रही हूं। तो ऐसे में स्वागत तो आपका हो ही चुका है इस प्रोग्राम के तहत, लेकिन स्वागत आपके नजरिए का भी होगा, स्वागत आपके व्यूज का भी होगा, वो भी इन सवालों पर। ओवरऑल मोदी सरकार 2.0 की शतकीय पारी को लेकर आप क्या सोचते हैं? सौ दिन हुए सरकार के, तो ऐसे में सरकार के तमाम मंत्री जगह जगह जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं और मीडिया इंटरैक्शन में मोदी सरकार के जो उपलब्धियाँ रही हैं उनका बखान करते हुए नजर आए। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसा तबके भी हैं जो लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं अर्थव्यवस्था को लेकर कि सौ दिन तो पूरे हो गए, अच्छी उपलब्धियाँ भी गिनवा रहे हैं, लेकिन अर्थव्यवस्था क्या करेंगे? क्योंकि इससे जुड़ा हुआ सवाल आपने भी देखा कि जब अर्थव्यवस्था में हालत इतनी मंदी चल रही है तो रोजगार कहाँ से आएगा और निवेश जो है वो कहाँ से आएगा। देखिए, बैंकों का आ, कहें कि एक तरीके से उनका भी जो मर्ज किया गया है, तो ऐसे में उसको लेकर भी तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं। तो ऐसे में आज सरकार के सामने कई चुनौतियाँ हैं जिनको वो फेस ऑफ भी कर रही है और धीरे धीरे उन्हें ओवरकम करने की कोशिश भी कर रही है। लेकिन ये जो 100 दिन उनके हुए मोदी सरकार 2.0 की जो शतकीय पारी हुई, ओवरऑल कितनी सफल हुई है और इसमें उन्होंने क्या खोया है, क्या पा, पाया है, इस पर आप जो अपना ओपिनियन है हमारे साथ जरूर साझा कर सकते हैं। इन बिटवीन द प्रोग्राम आप हमें कभी भी कॉल कीजिएगा और अपना जो नजरिया है तमाम सवालों से इतर आप कुछ भी सोचते हैं इस पूरे विषय को लेकर, आप अपनी जो राय है इस मंच के तहत जरूर हमारे साथ शेयर कीजिएगा। हमें अधिक प्रसन्नता होगी जब आप भी ऐसे विषयों पर हमारे साथ अपने व्यूज जो हैं वो शेयर करते हैं, क्योंकि आपकी भागीदारी ही ऐसे प्रोग्राम्स को सफल बनाती है। तो आज के इस विषय को सफल बनाने के लिए, इसका रिपोर्ट कार्ड पेश करने के लिए हम आपको ये जिम्मेदारी दे रहे हैं। एक नंबर जो है टीवी स्क्रीन पर आप लगातार देख रहे होंगे, उस नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। टीवी स्क्रीन पर वो लगातार नंबर फ्लैश भी हो रहा है, आपको दिख रहा होगा। इन बिटवीन द प्रोग्राम आप हमें कभी भी कॉल कीजिएगा और अपने जो राय है, अपना जो नजरिया इन तमाम सवालों पर जरूर रखिएगा। तो चलिए प्रोग्राम के दायरे को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। देखिए, इन सौ दिनों के भीतर भीतर सरकार ने कई बड़े कदम उठाए हैं और आप भी जानते हैं, और वो कदम जिस तरीके के उठाए हैं उन विषयों पर हमने STRAIGHT TALK भी आपके साथ किया है। ये कुछ ऐसे बड़े कदम हैं जिनमें से उसे कुछ में सफलता भी हाथ लगी है तो कुछ का रिपोर्ट कार्ड उतना बेहतर नहीं आया जितनी उम्मीद की जा रही थी। सरकार ने Indian इकोनॉमी को मजबूती देने के लिए भी कई बड़े फैसले लिए जिनका असर बाद में पता चलेगा। अब सरकार की ओर से 100 दिनों की उपलब्धि पर रिपोर्ट कार्ड जारी किया गया है। हालाँकि एक तरफ जहाँ BJP सरकार के कई फैसलों को अचीवमेंट्स बता रही है, तो वहीं जैसा मैंने पहले बताया कि विपक्षी पार्टियाँ इन पर सवाल भी उठाती हुई नजर आ रही हैं। देखिए, ये जो सौ दिन है, ये जो अभी हाल ही में सौ दिन पूरे हुए हैं, इसमें बहुत से ऐसे महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं जिसमें अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर आ, उनकी अचीवमेंट्स को लेकर दुनिया भर में हालाँकि कहा जाए तो आ, सरकार ने अपना परचम भी लहराया है। ये इन सौ दिनों के भीतर बीते फैसले जो इतने इंपॉर्टेंट लिए गए थे, जिनका अभी तक सिर्फ इंतजार था भारतीयों को, उनमें से सबसे पहले अगर बात की जाए तीन तलाक की। जी हाँ, जैसे ही मोदी आ, सरकार पार्ट टू की शुरुआत हुई, सरकार वापस आने के बाद जब संसद का पहला दिन था, तो जिस विधेयक को उठाया गया, जिस आ, कहें कि जिस महत्वपूर्ण एक कदम को उठाया गया, वो तीन तलाक था। तीन तलाक विधेयक पेश किया गया राज्यसभा में। देखिए, बहुमत नहीं था सरकार के पास, लेकिन फिर भी तीन तलाक जैसे इंपॉर्टेंट बिल को जो है ना सिर्फ संसद की पटल पर रखा गया, बल्कि उसे दोनों सदनों से पास भी करवाया गया। इसके अलावा अभी हाल ही में जिस पर लगातार चर्चाएँ हो रही हैं, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जिस मुद्दे को लेकर जा रहा है पाकिस्तान, वो है कश्मीर से जुड़ा हुआ मसला, आर्टिकल 370 और 35 ए। तो ये तमाम ऐसी चीजें हैं, तमाम ऐसे विधेयक हैं जिन पर अभी हम प्रोग्राम के दायरे को आगे बढ़ाते हुए उन पर बात जरूर करेंगे।
राष्ट्र हित में लिए गए तमाम बड़े फैसले मोदी सरकार 2.0 के। जी हाँ, इस शतकीय पारी के तहत महत्वपूर्ण फैसले कौन-कौन से लिए गए हैं उनको बताएँगे विस्तार से, और उम्मीद साथ के साथ ये भी करते हैं कि आप भी कॉल कर कर अपना जो नजरिया है जरूर रखेंगे मोदी सरकार 2.0 की शतकीय पारी पर। इसका रिपोर्ट कार्ड क्योंकि आपके हाथों में है तो मैं देखना चाहूँगी कि ये रिपोर्ट कार्ड आप किस तरीके का देना पसंद करेंगे। फिलहाल वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे, बने रहिएगा jus Hindi के साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं और इसके साथ ही साथ स्वागत करते हैं आपके व्यूज का, आपके नजरिए का, जो आज आप हमारे साथ साझा करने वाले हैं इस मंच के साथ हमारे साथ STRAIGHT TALK करके। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मोदी सरकार 2.0 की शतकीय पारी हो चुकी है। जी हाँ, उनके दूसरे कार्यकाल के पूरे 100 दिन इसी शनिवार को पूरे हुए, तो ऐसे में इन 100 दिन का रिपोर्ट कार्ड जो है उसकी हम बात करने वाले हैं, लेकिन रिपोर्ट कार्ड जो है वो आपको देना होगा। आप हमें कॉल करें और अपने जो व्यूज हैं तमाम सवालों पर जो इससे पहले मैंने आपके साथ साझा किए थे, आ, मैं उम्मीद करती हूँ कि उन सवालों को आपने देखा होगा, परखा होगा। एक बार फिर से नजर डाल लेते हैं उन सवालों पर जिनके तहत आज हम इस विषय पर STRAIGHT TALK कर रहे हैं आपके साथ। उम्मीद करती हूँ कि इन सवालों पर आप जो है हमें कॉल कर कर अपनी जो राय है हमारे साथ जरूर साझा करेंगे। सवाल नंबर पहला, मोदी सरकार 2.0 की शतकीय पारी आपको क्या लगता है कि कितनी सफल हुई है? 100 days of decisions have raised Indian glory in the world. क्या आपको लगता है कि 100 दिन के फैसलों ने दुनिया में ऊँचा किया है उनका परचम? आर्थिक मोर्चे की बात की जाए, क्योंकि आज सवाल इसी पर उठ रहे हैं कि आर्थिक मोर्चे पर सरकार ने बहुत कुछ खो दिया है। 100 दिन सरकार के, लेकिन आगे आने वाले टाइम में रोजगार कैसे आएगा, जो निवेश है वो कहाँ से आएगा? जी हाँ, विनिवेश की आज बात सबसे सामने आ रही है, चुनौती सबसे बड़ी है। क्या लगता है आपको मोदी सरकार पार्ट टू के सामने आज कौन से बड़े चैलेंजेस हैं? 100 दिन के फैसलों ने दुनिया में कहा जा रहा है कि बहुत ही ऊँचा परचम जो है भारतीय सरकार ने परचम लहराया है, तो इस पर आपको क्या लगता है, क्योंकि आप विदेशों में रह रहे हैं और वहाँ पर हम जाना चाहेंगे कि कितना मोदीमय हो चुकी है हमारी भारतीय राजनीति। क्या लगता है आपको कितना परचम जो है लहराया है, क्योंकि आज मोदी सरकार के तमाम बड़े मंत्री इन 100 दिनों के अपने कार्यकाल का बखान करते हुए नजर आए और विपक्ष जो है इस पर सवाल खड़े कर रहा है, लेकिन विदेशों में क्या हो रहा है, किस तरीके की हलचल है इन 100 दिनों को लेकर, क्या बातचीत होती है, मोदी सरकार कितनी सफल हो पाई है? और जहाँ तक अर्थव्यवस्था की बात की जाए, जब से पता चला है कि जीडीपी 5 पर आ चुकी है, तो इस पर किस तरीके की बातें होती हैं? क्या लगता है कि आने वाले टाइम में आ, इसको जो है ओवरकम किया जाएगा? क्योंकि जब तक अर्थव्यवस्था देखिए सही नहीं होती है, स्टेबल नहीं होती है, रोजगार की स्थिति को आप स्टेबल नहीं कर पाएंगे। जो विनिवेश की आज बात कर रहे हैं, और ये सबसे बड़ा चैलेंज होता है किसी भी भारतीय सरकार के लिए, वहां की अर्थव्यवस्था को ट्रैक पर लाने के लिए विनिवेश बहुत ज्यादा जरूरी है, रोजगार बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आज यही दो चीजें हैं, यही जो दिक्कतें हैं, इनको आज फेस कर रही है आ, सरकार। तो ऐसे में सवाल उठ रहे हैं और आगे आने वाले टाइम में इसी को अब ठीक करना है। तो अर्थव्यवस्था को लेकर किस तरीके की बात हो रही है और मोर ओवर अच्छे जो काम किए गए हैं, जो बड़े फैसले लिए गए संसद में, संसद की पटल पर जिस तरीके से बड़े विधेयक रखे गए थे और अब उनको कानूनी शक्ल मिल चुकी है, फिर चाहे वो ये यूएपीए संशोधन बिल ही क्यों ना हो, मोटर व्हीकल एक्ट ही क्यों ना हो, और तीन तलाक जैसा एक बड़ी जो दिक्कत इतने दशकों से झेलती आई है एक मुस्लिम कम्युनिटी, उसको लेकर जो है क्या सोचते हैं आप? और पैंतीस ए और 370 को जिस तरीके से निष्प्रभावी किया गया है, तो ऐसे में ये तमाम ऐसी चीजें हैं जो इन सौ दिनों के भीतर भीतर सरकार ने उठाई हैं, जिनमें से उन्हें सफलता भी हाथ लगी है, लेकिन कुछ का रिपोर्ट कार्ड उतना बेहतर नहीं है। और वो बड़ा फैसला क्या था, क्योंकि देखिए अगर हम फॉर्मर एक्स प्राइम मिनिस्टर की बात करें मनमोहन सिंह की, आ, हमेशा कहा जाता रहा कि जब वो पीएम थे तो ऐसे में हमेशा खामोश रहे, क्योंकि सरकार आ, क्योंकि जो भी डिसीजन लेती थी वो तो सिर्फ सोनिया गांधी लेती थी और उनके आगे लेगेसी लिया करती थी। लेकिन इस बार जब अर्थव्यवस्था की इतनी हालत मंदी चल रही है तो मनमोहन सिंह जैसा एक बड़ा चेहरा वो भी चुप ना रहा। जी हाँ, हाल ही में उन्होंने भी अर्थव्यवस्था को लेकर अपना जो टेक दिया और उनका साफ तौर पर कहना था कि आज अर्थव्यवस्था की जो हालत इतनी मंदी हुई है उसका कारण सिर्फ दो चीजें हैं कि मोदी सरकार द्वारा जो जीएसटी पर बड़ा फैसला लिया गया और डीमोनेटाइजेशन। जी हाँ, इन दोनों के कारण आज अर्थव्यवस्था की जो हालत है वो मंदी चली, लेकिन साथ हाथ लगते उन्होंने वो सजेशंस भी दे डाले जिससे जो है अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाया जा सकता है। तो वैसे में आज लगातार सवाल विपक्ष भी उठा रही है और कह रही है कि सरकार आखिर मान क्यों नहीं लेती है कि आज Indian इकोनॉमी की जो हालत है वो अब तक की वर्स्ट सिचुएशन में है और ऐसा अब तक नहीं हो पाया। तो चलिए अब हम आपके सामने कुछ ऐसी चीजें रखना चाहेंगे कि इन सौ दिनों के भीतर भीतर जो बड़े फैसले सरकार की ओर से लिए गए हैं। जैसा मैं पहले बता रही हूँ कि सरकार ने अर्थव्यवस्था को मजबूती देने के लिए कई बड़े फैसले लिए जिनका असर बाद में पता चलेगा, लेकिन सरकार की ओर से 100 दिनों की उपलब्धि पर रिपोर्ट कार्ड जारी किया गया है और ये उन्हीं के मंत्रियों द्वारा जारी किया गया है। हालांकि एक तरफ जहां BJP सरकार के कई फैसलों को अचीवमेंट्स बता रही है, तो विपक्षी पार्टियां इन पर सवाल भी उठा रही हैं। लेकिन सबसे पहले नजर डाल लेते हैं कि राष्ट्रहित में लिए गए 100 दिन के भीतर भीतर आखिर ऐसे महत्वपूर्ण फैसले कौन से थे जिसको लेकर सरकार ने वाहवाही भी लूटी है। तो टीवी स्क्रीन पर इस वक्त आपके सामने आ, कुछ ऐसे सरकार के बड़े फैसले। देखिए, सबसे पहले बैंकों के विलय की बात करेंगे। मोदी सरकार का 10 सरकारी बैंकों का विलय कर चार बड़े बैंकों में से तब्दील किया गया है। इस फैसले से देश में सरकारी बैंकों की संख्या घटकर जो है वो 12 रह गई है। तो इसको लेकर भी सवाल खड़े किए गए हैं। ऑटो सेक्टर की बेहतरी हेतु उठाए गए कदम, जी हाँ, इसको लेकर मजबूती देने के लिए ही ऑटो सेक्टर और एनबीएफसी सेक्टर को मजबूत करने की बात कही गई है, ताकि इससे रियल एस्टेट सेक्टर और घर खरीदार को राहत दी जा सके। लेकिन ये तो आगे आने वाला टाइम बताएगा कि राहत कितनी मिलती है। तीन तलाक की बात की जाए, तीन तलाक पर पाबंदी के लिए मुस्लिम महिला विवाह अधिकार संरक्षण विधेयक 2019 लाया गया और संसद जब शुरुआत की गई सरकार आ, इस कार्यकाल की, तो सबसे पहले इसी को रखा गया था। राज्यसभा में बहुमत नहीं था, फिर भी इसे दोनों सदनों में पास करवाया गया। अनुच्छेद 370 की बात करें, पैंतीस ए की बात करें, तो सरकार ने अभी हाल ही में इसे समाप्त कर डाला है। राज्य यानी कि जम्मू कश्मीर को दो हिस्सों में बांटने का काम भी इसी कार्यकाल में हुआ है। तो ऐसे में इसको लेकर तो सवाल आज भी उठ रहे हैं। हालाँकि पाकिस्तान लगातार इस पर बौखलाहट में है। जी हाँ, केंद्र शासित जो प्रदेश है वो इन्हें बना दिया गया है, यूटी बना दिया गया है। मोटर व्हीकल एक्ट, जी हाँ, इसकी भी आजकल बड़ी बात की जा रही है क्योंकि दूसरे कार्यकाल में इसे लागू कर दिया गया है। ट्रैफिक नियमों में जुर्माने की राशि को काफी ज्यादा एक्टिव किया गया है। हालाँकि सवाल इस पर भी इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि पेनल्टीज को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया गया है। यूएपीए एक्ट में संशोधन, ये सिर्फ इसीलिए बिल लाया गया है, इसे सिर्फ इसलिए कानूनी शक्ल दी गई है ताकि आतंकवाद पर लगाम लगाई जा सके। आतंकी गतिविधियों में शामिल होने या ऐसी गतिविधियों को बढ़ाने वाले के ऊपर सीधे तौर पर बड़ी कार्रवाई की जाएगी। ओवरऑल आतंकवाद को जड़ से खत्म करने के लिए यूएपीए जो संशोधन जो है किया गया है, इसे भी कानूनी शक्ल देकर इसे लागू कर दिया गया है। अब इसको थोड़ा सा अगर विस्तार से बताने की कोशिश करें तो सबसे पहली बात अनुच्छेद 370 35 ए की बात करेंगे। देखिए, मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल के पहले 100 दिन का ये एक सबसे बड़ा फैसला था। सरकार ने अपने चुनावी एजेंडे में इसे शामिल किया। 5 अगस्त को केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर से न केवल अनुच्छेद 370 व 35 ए खत्म किया, बल्कि राज्य को दो हिस्सों में विभाजित कर दिया। अब जम्मू कश्मीर, लद्दाख अलग-अलग राज्य हैं, केंद्र ने दोनों को ही केंद्र शासित प्रदेश बना दिया है। जब ये लागू किए गए थे तभी से ये अस्थायी थे और इन्हें भविष्य में खत्म करने की योजना बना ली गई, लेकिन 70 दशक से भी ज्यादा का टाइम बीत गया, लेकिन इन्हें इन इनके साथ किसी ने कोई छेड़छाड़ छेड़छाड़ जो है वो नहीं की। बावजूद पूर्ववर्ती सरकारों और विपक्षी दलों ने वोट बैंक की खातिर इसे खत्म करना तो दूर, उल्टा मोदी सरकार का ही विरोध शुरू कर दिया और अब जब इसे खत्म कर दिया गया है तो विरोध जो है वो अब भी हो रहा है। हालाँकि आज अंतर्राष्ट्रीय मंच पर सीधे तौर पर सरकार ने जवाब दे दिया है कि ये जो मसला है वो उनका अपना मसला है, ऐसे में कोई भी देश इसमें इंटरफेरेंस नहीं दे सकता है। लेकिन पाकिस्तान लगातार बौखलाहट में है। लेकिन आपको इस फैसला, ये जो बड़ा फैसला लिया गया है सौ दिन के भीतर भीतर, इस फैसले को आप किस तरीके से देखते हैं? आप हमें कॉल कर कर जरूर बताइएगा। उम्मीद करते हैं कि आज के इस विषय पर आप अपनी राय जरूर रखेंगे, क्योंकि 100 दिन के कार्यकाल में जो कुछ हुआ वो मैं आपको यहाँ से बताऊंगी, लेकिन रिपोर्ट कार्ड आपको पेश करना है। तो टीवी स्क्रीन पर आप एक नंबर देख रहे होंगे, उस नंबर पर आप हमें कॉल कभी भी इन बिटवीन द प्रोग्राम कर सकते हैं और अपना जो नजरिया है हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। फिलहाल वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे, बने रहिएगा jus Hindi के साथ। और ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं। मोदी सरकार 2.0 की षतकीय पारी की आज हम बात कर रहे हैं और लगातार सौ दिनों के भीतर भीतर जो बड़े फैसले लिए गए हैं और जो कुछ अच्छा है जो कुछ बुरा भी है उसकी भी लगातार बात करें। देखिए, जो कुछ अच्छा है उसकी बात हम कर चुके हैं, जिस तरीके से बड़े फैसले जो लिए गए हैं, फिर चाहे वो पैंतीस से 370 को लेकर हो, तीन तलाक को खत्म करने की बात हो, मोटर व्हीकल एक्ट को लागू करने की बात हो, आतंकवाद का सफाया करने के लिए जो एक बड़ा जो है संशोधन करके एक विधेयक लाया गया है, तो ऐसे में यूएपीए बिल हो, मोटर व्हीकल एक्ट हो, तमाम ऐसे जो विधेयक हैं वो यहाँ पर पेश किए गए हैं। हालांकि लोकसभा में बहुमत था, राज्यसभा में बहुमत नहीं था, फिर भी इनको लागू करना एक सबसे बड़ी बात थी। तो वैसे में ये सरकार की अपनी एक विशेषता है जिस पर, जिसको लेकर आज सवाल जो है वो नहीं खड़े कर रहे हैं, लेकिन हाँ, इनके अंतर्राष्ट्रीय मंच पर जो है वो जरूर बातचीत चल रही है। तो वैसे में आप देखते हैं कि मोदी सरकार 2.0 की षतकीय पारी में बहुत कुछ अच्छा भी हुआ है, लेकिन जो बुरा चल रहा है वो Indian इकोनॉमी को लेकर है, क्योंकि इससे जुड़े ही तमाम जो प्रॉब्लम्स हैं वो अब फेस करनी पड़ रही हैं, क्योंकि अर्थव्यवस्था अच्छी नहीं होगी तो जाहिर तौर पर बेरोजगारी बढ़ेगी, विनिवेश नहीं होगा, और ये जब ये दोनों चीजें नहीं होंगी तो वैसे में प्रॉब्लम्स किसी भी सरकार के लिए जरूर आन पड़ी होंगी। तो ऐसे में आज सवाल सभी खड़ा कर रहे हैं, सोशल सर्कल्स हो सभी के, वहां पर भी इन चीजों को लेकर बातचीत चल रही है। आ, बड़ी उपलब्धियां भी हासिल की हैं, लेकिन बहुत कुछ ऐसा भी हुआ है जो सरकार के लिए फिलहाल अभी चैलेंज है। लेकिन आज इन सौ दिनों के पार करने के बाद अगर जगह-जगह जाकर इन, इन उपलब्धियों का बखान किया जा रहा है, तो उसके तहत आज ये भी बताने की कोशिश की जा रही है कि आगे आने वाला जो टाइम है उनमें इन तमाम दिक्कतों को किस तरीके से दूर किया जाएगा। इससे पहले आपने लगातार देखा कि सरकार ने जो फैसले लिए उन सवालों के तहत, उन फैसलों के तहत क्या कुछ निकलकर सामने आया है। तो एक तरीके से ये एक अच्छी चीज है, एक पॉजिटिव पॉइंट, इसको पॉजिटिव नोट की तरह लिया जाए तो मोदी सरकार 2.0 की षतकीय पारी इन 100 दिनों के भीतर भीतर अच्छी भी है। लेकिन आप इस पर क्या सोचते हैं, आप हमें कॉल कर कर जरूर बताइएगा। और 100 दिनों के फैसलों ने दुनिया में किस तरीके से भारतीय परचम को ऊंचा किया है। आप हमें कॉल करें और अपनी जो राय है जरूर इस पर दे। देखिए, आगे आने वाले टाइम में और भी बहुत कुछ अच्छा होने वाला है जिसकी मैं बात करूंगी जरूर, लेकिन यहाँ पर इंतजार है मुझे आपके कॉल का कि आप इस तमाम चीजों पर क्या सोचते हैं। मोदी सरकार 2.0 की जो सेंचुरी, जो ये जो इनिंग है 100 डेज की, इससे आप किस तरीके से सोचते हैं कि अगर अच्छा हुआ है तो क्या अच्छा आपको लग रहा है, और जो अभी फिलहाल चल रहा है जो सही नहीं है, आने वाले टाइम में किस तरीके से उन्हें जो है तमाम दिक्कतों को फेस करना पड़ेगा। क्योंकि देखिए, ये तमाम दिक्कतों में रोजगार और निवेश सबसे बड़ी बात है कि 100 दिन सरकार के तो हो गए, लेकिन रोजगार कहां से आएगा, निवेश कहां से आएगा। देखिए, मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल के 100 दिन पूरे हुए और इस अवसर पर केंद्र सरकार ने आने वाले वक्त में भारत को 5 ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाने के लक्ष्य का रोड मैप भी जारी किया है। अब 5 ट्रिलियन की ये जो इकोनॉमी है, इसको लेकर हम इसी मंच से आपके साथ बात भी कर चुके हैं। लेकिन देखिए, जब अर्थव्यवस्था की ही मंदी हालत चल रही होगी तो आप 5 ट्रिलियन की इकोनॉमी का ख्वाब कैसे सोच सकते हैं, क्योंकि ये लक्ष्य बहुत बड़ा है, लेकिन रोड मैप जारी किया गया है तो जाहिर तौर पर सरकार ने कुछ ना कुछ तो सोचा ही होगा। तो इसके अनुसार निवेश बढ़ाने और रोजगार के नए अवसर पैदा करने के लिए दो कैबिनेट समितियां बनाई गई हैं। ये पैनल हैं निवेश और विकास पैनल और रोजगार व कौशल विकास पैनल। ये दो पैनल्स बनाए गए हैं। पीएम खुद इन दोनों पैनल्स की अध्यक्षता करेंगे आने वाले टाइम में। और इसके साथ ये भी बताया गया है कि सरकार ने कृषि के क्षेत्र में संरचनात्मक सुधार के लिए हाई लेवल समिति का गठन किया हुआ है। तो सरकार के ये पैनल कितने अहम हैं, सरकार को इस दिशा में क्या-क्या करने की जरूरत है, आज इसको भी एनालाइज करना जरूरी है। देखिए, 5 ट्रिलियन इकोनॉमी को लेकर केंद्र सरकार ने जो ये जो पैनल बनाए हैं वो बेहद जरूरी हैं। एक कॉलर इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, चलिए उनसे बात करते हैं। नमस्कार sir, welcome to Just Hindi.
नमस्कार गीत जी, मैं सतीश चंद्र बोल रहा हूँ शिकागो से।
जी सर, जी सर, जी सर, आपका कॉल का वेट हमें हर बार रहता है।
जी।
Thank you so much for calling us again. तो सर, उम्मीद करते हैं कि आज के विषय को लेकर जो हम बात आज सुबह कर रहे हैं, तो ऐसे में आप इस विषय को अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। और अब हम जानना चाहेंगे कि ये जो शतकीय पारी है मोदी सरकार 2.0 की, इसका आप रिपोर्ट कार्ड किस तरीके से देना चाहेंगे?
जी गीत जी धन्यवाद बहुत बहुत। ऐसा है कि यहाँ पे जो विचार विमर्श परिवारों में होता है ना दूर बैठ के, वो इसको खाली सिर्फ मोदी जी के ये सौ दिन के साथ नहीं जोड़ते, वो ये देखते हैं कि क्या इस तरह के हमारे देश में हालात पहले भी कभी थे।
हाँ जी, हम्म।
सितंबर 1965 जब पाकिस्तान ने अपना अटैक किया था इंडिया के ऊपर और इंडिया ने ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया था, उस वक्त शास्त्री जी ने जब मोर्चा संभाला सारे देश का, सारे देश का हौसला बुलंद था, लेकिन इकोनॉमी डाउन थी।
हम्म।
उस वक्त शास्त्री जी ने जब कहा कि भैया मंडे को अन्न खाना जरा बंद कर दो तो उससे हमारे अनाज की थोड़ी सेविंग हो जाएगी। शास्त्री जी के प्रभाव और चरित्र से को से प्रभावित होके और जैसा कि देशवासियों का हौसला बड़ा बुलंद था, हमने पाकिस्तान को करारी मार मारी थी। उस वक्त सारे देश ने उनका कहना माना, अनाज बचाया।
हम्म।
अनाज बचाने से जो एक मंदी की फीलिंग थी, उस फीलिंग को ओवरकम कर दी कर लिया सबने ये सोच के कि हम तो अपने आप से इसमें भागीदार हैं, हम देश की आर्थिक समस्या को हम खुद से ठीक करेंगे।
हम्म।
तो उन्होंने एक खाद्य सामग्री को लेके देश की जो थी आर्थिक समस्या उसकी तरफ ध्यान देना शुरू किया। आज गीत जी, आज की तारीख में हमारे भारत का उसी तरह हौसला बुलंद है, लेकिन आर्थिक मंदी है, हालात वैसे हैं। हालांकि हमारे पास आज जो हौसला बुलंद होने के कारण है वो एक नहीं है, पांच है।
हम्म।
370, 35 ए, उसके बाद आपका ये तीन तलाक, और फिर ये पिछले हफ्ते जो चंद्रयान का जो सफलता हुई है हमारे साइंटिस्ट की। जिस तरह मोदी जी ने डॉक्टर सिवन के पीठ के ऊपर हाथ रखा रात को, वो तो ऐसे लगता था कि जैसे उन्होंने 135 करोड़ भारतीयों की पीठ के ऊपर मोदी जी ने हाथ रखा है कि कोई बात नहीं, अनुसंधान में इसी तरह चलता है।
हम्म।
विज्ञान में गीत जी दो ही बातें होती हैं, success and learning. There is no failure in science.
hmm. हम्म।
इसीलिए हमारे भारत के जो साइंसदान इस वक्त लगे हुए हैं इसरो के, वो जो काम कर रहे हैं वो हमें सफलता और ऊंची सफलता की तरफ लेके जा रहे हैं।
ठीक है।
मैं दे, ये देख रहा हूं कि भारत में सबका जो हौसला है बुलंदी पे है।
हम्म। हम्म।
देखिए पीछे ईद हुई, ईद पे सेवैयां उसी तरह बटी, ईदी उसी तरह बांटी गई, लोगों ने उसी तरह आनंद हर्षोल्लास से अपना वक्त निकाला।
हम्म।
उसके बाद देखिए आपके और त्योहार आए, सभी त्योहार लोगों ने आनंद से मिलाए।
हम्म।
आगे जो त्योहार आने वाले हैं, आर्थिक मंदी का जो भेड़िया दरवाजे पे खड़ा है, उसको मुंह बंद करने के लिए तीन छोटी छोटी बातें कहूंगा।
हम्म। हम्म। हाँ जी। हम्म।
नंबर वन, वाकई जीएसटी हमारे पीठ के ऊपर बहुत बड़ी चोट मारी है, ये मोदी जी को मान लेना चाहिए।
हम्म।
जीएसटी की दरें घटा दें, अभी से घटा दें, ताकि आने वाले दिवाली के मौसम से पहले लोग अभी से शॉपिंग करना शुरू कर दें।
हम्म। हम्म।
जैसे ही गीत जी ये पैसा लोगों का रोका हुआ मार्केट में आएगा, हमारी जो है आर्थिक मंदी, आर्थिक मंदी जो है वो थोड़ी ठीक हो जाएगी।
हम्म। ठीक है।
दूसरा गीत जी उसके साथ ही मिलता जुलता डीमोनेटाइजेशन।
हम्म। हाँ जी।
डीमोनेटाइजेशन तो मेरे जैसे आदमी का बड़ा नुकसान हुआ। मेरे जैसे यहाँ पे हजारों लाखों लोग हैं जो भारतीय करेंसी अपने पास रखते थे, इमोशनल अटैचमेंट की वजह से भी रखते थे। जब इंडिया से चलते थे उस वक्त भी हमें कोई शगन दे देता था, हमारे वो सारे रुपए मिट्टी कर दिए उन्होंने वहां पे, वहां पे वो अपना ये डिमोनेटाइजेशन करके।
जी।
हमें कोई दुख नहीं उस बात का, लेकिन भारत में रहते हुए काफी लोगों का करोड़ों का नुकसान हुआ है जो गरीब लोग थे।
हम्म। नुकसान हुआ है।
हाँ जी, तो ये इसके लिए एक मोदी जी को ये कहना पड़ेगा, जीएसटी की दरें घटाओ, मार्केट में शॉपिंग शुरू करो। और आखिरी बात, इस ये सही समय है, इस वक्त जितने भारत में काम करने वाले लोग हैं उनका डियरनेस अलाउंस डिक्लेयर करते हैं, चाहे एक परसेंट डीए उनको लोगों को दे दो, सबको एक परसेंट डीए दे देने से गीत जी नौकरी वालों के साथ साथ जो छोटे व्यापारी हैं उनको हौसला बुलंद हो जाएगा कि अब ये जिन बाबू लोगों को डीए मिलेगा, ये डीए आना तो हमारे पास ही है, खरीदारी तो हमारी दुकान पे ही आके करनी है इन्होंने, उनका हौसला बुलंद हो जाएगा।
हम्म। हाँ जी। हम्म। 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 हम्म।
इस तरह गीत जी ये चक्कर चलाने के लिए, एक कृष्ण चक्कर, एक सुदर्शन चक्कर चलाने के लिए ये कुछ अनाउंसमेंट जो हैं ये मोदी जी को करनी पड़ेंगी, एक जीएसटी की, एक डीएनएस अलाउंस की, ये जरूर।
ठीक है। हम्म। एक डिमोनेटाइज। जी।
और आखिर पे एक छोटी सी बात करूंगा, इस वक्त जो बिना डिक्लेयर किए हुए जो हमारे भारत सरकार का फोकस है, education, health, security, supplies, aviation, tourism, सारी की सारी चीजें कश्मीर को दी जा रही हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
बहुत सही कर रहे हैं, कश्मीर को उठा के ऐसी जगह पे रख दे तीन महीने में, उनको 370 का स्वाद पता चले कि आजादी इसको कहते हैं।
आजादी इसको कहते हैं।
आज से पहले जो 370 था वो हमारे पैरों में बेड़ियां थी।
हम्म। जी। चलिए, thank you so much sir, बहुत uh, सही बात आपने कही है।
धन्यवाद गीत जी।
और जीएसटी डिमोनेटाइजेशन की बात तो हमारे ex former ex prime minister Manmohan Singh इसको uh, इसको लेकर अपना टेक दे चुके हैं। uh, चलिए उम्मीद करते हैं कि शायद सरकार इस पर थोड़ा सा काम करे, इसको थोड़ा सा इसकी स्टडी करके uh, इनकी दरें घटाए, डिमोनेटाइजेशन जिस तरीके से किया गया उसको ओवरकम करे, और जिस तरीके से आपने डी अनाउंस की बात कही है शायद उस पर भी सरकार फोकस करे तो शायद अर्थव्यवस्था की जो मंदी हालत है उसको स्टेबलाइज किया जा सकता है। Thank you so much sir for calling us. आपका ओपिनियन, आपका जो कॉल है हमारे लिए शुरू से ही बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है। इसी तरीके से हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so much sir.
धन्यवाद जी, भारत माता की जय हो।
तो ये थे सतीश चंद्र जी शिकागो से, जिन्होंने हमेशा अपनी इस तरीके से कॉल रखकर अपना ओपिनियन जो है हमारे साथ साझा किया। उम्मीद करते हैं कि आप भी इस विषय पर अपना जो ओपिनियन है हमारे साथ जरूर साझा करेंगे। फिलहाल वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन प्रोग्राम हमारा जारी रहेगा, बने रहिएगा jus Hindi के साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं। मोदी सरकार 2.0 की शतकीय पारी की लगातार हम बात कर रहे हैं और इससे पहले जो हमारे साथ कॉलर जुड़े उनका ये मानना है कि जीएसटी की दरों को घटाया जाए तुरंत से तुरंत, और उसके बाद डिमोनेटाइजेशन जिस तरीके से किया गया उसकी वजह से आज अर्थव्यवस्था की इतनी मंदी हालत है। दूसरी बात, उन्होंने डीए जो डीए अनाउंस करने की बात कही गई है और इससे उन्होंने कहा है कि नौकरी में जिस तरीके से अभी फिलहाल स्टेबिलिटी नहीं है, नौकरियां नहीं मिल रही हैं, रोजगार जो है उसे ऑब्टेन नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे में उसको लेकर थोड़े से जो चैलेंजेस अभी हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा कुछ इस पर काम किया जाएगा तो जरूर इसे ओवरकम किया जा सकता है। तो ये सब किसकी वजह से हो रहा है? सिर्फ देश की अर्थव्यवस्था जो पिछली तिमाही में पांच फीसद की दर से आगे बढ़ चुकी है। देखिए, बहुत कुछ अच्छा भी हुआ है जिसकी बात हम लगातार इस मन से उसको सेगमेंट वाइज सेगमेंट हम बात कर चुके हैं, लेकिन जिस पर आज बात करने की जरूरत है वो है देश की अर्थव्यवस्था। तो इन सौ दिनों के भीतर भीतर बहुत कुछ अच्छा भी हुआ, लेकिन इसके साथ साथ आज सवाल जिस पर उठ रहे हैं वो देश के इन इकोनॉमी पर है, क्योंकि आज इसकी जो दर, दर, दरें हैं वो पांच फीसद पर आकर टिकी हुई हैं। विदेशी निवेश पिछले पांच सालों के दौरान अच्छा हुआ, लेकिन बीते एक दो सालों से थोड़ा धीमा पड़ा हुआ है। इस डायरेक्शन में सरकार को सरकार को काम करना होगा ताकि बाजार में इन्वेस्टर्स का भरोसा बढ़े। तो सबसे पहले तो सरकार को निवेश के माहौल को ही अच्छा करना होगा। तो इसके लिए जरूरी चीजें क्या हैं? जरूरी चीजें ये हैं कि सबसे अहम है सरकार को अपनी आर्थिक नीति एक जैसी रखनी होगी और उसे लंबी अवधि की पॉलिसी पर ध्यान देना ही होगा, क्योंकि ये जीएसटी की जो दरें बढ़ाई गई, डिमोनेटाइजेशन किया गया, इसका असर देखिए अब हमें नजर आ रहा है। और कुछ ऐसी ही बात उस वक्त भी मनमोहन सिंह ने कही थी जब इस तरह की चीजें जो है देश भर में इंप्लीमेंट की गई, और उन्होंने कहा था कि इसका जो असर है वो आने वाले टाइम में पता लगेगा। दूसरी सबसे अहम बात, टैक्स की नीति। सरकार को करदाता जो टैक्स पेयर्स हैं और जो इन्वेस्टर्स हैं यानी कि निवेशक हैं, उनको अपनी नीति स्पष्ट करनी होगी। देखिए, केंद्र सरकार ने बजट के दौरान फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट की आय पर आयकर सरचार्ज बढ़ाने का जो डिसीजन लिया था उसे हाल ही के दिनों में वापस लिया गया है, क्योंकि पता है उन्हें कि आगे आने वाले टाइम में इसका असर भी हमें खराब नजर आने वाला है। दूसरी बात, जो घरेलू निवेशक हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं, उनके लिए आयकर सर्च का सरचार्ज को बढ़ाने का निर्णय भी फिलहाल रद्द कर दिया गया है सरकार द्वारा। तो निवेश के लिए आसान क्रेडिट देने की इसके साथ जरूरत है। सरकार ने बैंकिंग के क्षेत्र में थोड़ा सुधार किया, एक साथ कई बैंकों के विलय की घोषणा कर डाली और साथ ही साथ पचपन हजार 250 करोड़ के बेल आउट पैकेज की घोषणा भी की है। तो इससे अब नई उम्मीदों का उत्सर्जन हुआ है। उम्मीद अब फिलहाल की जा रही है कि इससे बैंकों के एनपीए, एनपीए यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, ये कुछ कम होंगे और वो कम से कम नुकसान से उबर पाएंगे। दूसरी बात, रोजगार सृजन, इसके उपाय कैसे किए जाएं? सरकार ने रोजगार के सृजन के लिए देखिए पैनल्स की घोषणा की। रोजगार की बात हुई तो पांच फीसद की दर से विकास दर की बात वापस आएगी और इस पर चर्चा होगी, क्योंकि जब ग्रोथ कम होता, ग्रोथ कम होगा तो नौकरियों के सृजन का इस पर जो सीधा है असर पड़ेगा ही पड़ेगा। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में बहुत कम ग्रोथ हुआ है इस बार, यहां सरकार को बहुत फोकस करने की जरूरत है। सरकार को खुद भी इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में पैसा लगाना होगा। नौकरियों के लिए फैक्ट्री लगाने जैसे विकल्प भी हैं और इसके लिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर ध्यान दिया जा सकता है, लेकिन दीर्घावधि की जगह अल्पावधि में रोजगार सृजन करने वाले विकल्पों को चुनना होगा। यदि जल्दी से जल्दी नतीजे चाहिए तो कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट, सड़कों पर सबसे ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है, जिनमें रेलवे भी अहम है, लेकिन पब्लिक सेक्टर पर अनावश्यक नौकरियां सृजन करने से बचना होगा। तो देखिए ये तमाम ऐसी चीजें हैं जो फिलहाल लगातार आ, उन पर फोकस करने की जरूरत है, क्योंकि ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो तमाम आ, जो एक्सपर्ट्स हैं अर्थव्यवस्था से जुड़े हुए इकोनॉमीज को लेकर, उनका भी यही मानना है कि अगर इन चीजों पर फोकस किया जा सकता है तो अर्थव्यवस्था को आने वाले टाइम में स्टेबलाइज किया जा सकता है। कुछ ऐसा ही कहना है हमारे former ex prime minister Manmohan Singh ji का भी, जिन्होंने फिलहाल अर्थव्यवस्था पर अपना टेक दिया और सीधे तौर पर सरकार को जिम्मेवार माना है इसके लिए, जिन्होंने एक टाइम पर जीएसटी की दरें बढ़ाई और उसके बाद डिमोनेटाइजेशन किया। तो इसका असर जो है फिलहाल अब देखने को मिल रहा है। सवाल जब सरकार से पूछे जाते हैं तो सरकार ने इसका किसी भी तरीके का कोई जवाब नहीं दिया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किस तरीके का कोई जो जवाब है वो नहीं दिया है। तो फिलहाल सौ दिनों की ये शतकीय पारी, जी हां, अगर हम ओवरऑल देखें, पिछली बार भी पांच साल सरकार ने दिए हैं अपने, काफी अच्छे से अपना काम किया है, लोगों पर अपना विश्वास बनाए रखा और लोगों ने भी विश्वास उन पर जताया, इसीलिए एक बार फिर से उन्हें वोट देकर वापस आ, सामने लाया है, जनता के सामने लाया है, आ, एक सरकार अच्छी दी है। तो अभी फिलहाल पांच साल जो अभी उनको आगे देने हैं उसके सौ दिन पूरे हुए, काफी पॉजिटिव चीजें भी हुई हैं, लेकिन हाँ जो अभी खराब चल रहा है उसको ओवरकम करने के लिए सरकार जो है आगे आने वाले टाइम के लिए प्लान बना चुकी है, मेगा प्लान बना चुकी है। उम्मीद करते हैं कि उस मेगा प्लान से सरकार को, जनता को जरूर फायदा होगा। फिलहाल मुझे यानी गीत उदय सैनी को दीजिएगा इजाजत। नमस्कार।